हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका Infobear चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त आपका बेयर, स्वागत कर रहा हूं दोस्तों। दोस्तों आज Granules India के बारे में बात करने वाले हैं। कुछ दिनों से आ, कंपनी के बारे में कुछ रूमर्स फैल रहे थे, जिस पे आज टीम ने जो है वो क्लेरिफिकेशन दे दिया है। रूमर्स कुछ इस तरह से थे, I mean social media और मैसेजेस और पब्लिकली ये सारी चीजें हो रही थी। कहा यह जा रहा था कि Granules India जो है ये अपनी कंपनी बेचने वाली है और बेचने वाली है पीई इन्वेस्टर्स को, यानी प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर्स, जिसे हम लोग डीआईआईज एफआईआईज कहते हैं। ये प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर्स होते हैं। काफी बड़ी अमाउंट पे ये लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं और कंपनी का कुछ हिस्सा इन लोग के लगभग अथॉरिटी के अंदर होता है। काफी कबार इनकी होल्डिंग काफी ज्यादा भी हो सकती है। अब यहाँ पर इसके चलते कंपनी का जो स्टॉक था ये काफी नीचे गिर रहा था और जब ये क्लेरिफिकेशन आया जिसपे जिन दिन लोगों को धीरे धीरे चीजें समझ में आने लगी, तो स्टॉक पिछले तीन चार दिन से अगर आप देखोगे तो जो है वो उठना शुरू हो चुका है। आज काफी बड़ी बात इन्होंने क्लियर कर दी कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये कोई कंपनी जो है वो पी इन्वेस्टर्स को नहीं बेचने वाले हैं और कंपनी का जो ग्रोथ है वो कंटिन्यूअसली जो है वो प्रॉपरली देखते रहेंगे और अच्छा काम जो है वो कंपनी में किया जाएगा। Granules India जो है वो काफी लोगों की एक फेवरेट कंपनी है। मेरे खुद के पोर्टफोलियो में भी Granules India आती है। एक लंबे रेस का ये घोड़ा है, आप एक इसको लंबे टाइम के लिए होल्ड कर सकते हो। रीजन काफी सारे हैं, काफी सारे रीजन है कंपनी को होल्ड करने के लिए। एक तो बिजनेस काफी अच्छा है और कंपनी लगभग फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट रेवेन्यू जो है वो अपना एक्सपोर्ट से कमाती है, जो कि बहुत बेहतर है क्योंकि करेंसी डिफरेंसेस की वजह से फायदा अच्छा होता है। और हाल ही में कंपनी को एक टैबलेट के लिए, मेरे ख्याल से एक टैबलेट या सीरीज ऑफ टैबलेट्स के लिए फिफ्टी परसेंट तक प्राइस बढ़ाने की परमिशन भी मिल चुकी है, जिससे प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ सकता है। अब जब ये न्यूज क्लियर हुई तो काफी सारी बातें हुई, उसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। आ, मैं मार्केट में लेकर के चलता हूं। देखिएगा मार्केट में वैल्यू है तीन सौ सत्तर रुपया था और लगभग दो करोड़ स्टॉक की ट्रेडिंग हुई है यहाँ पर, जिसमें से छत्तीस लाख की डिलीवरी उठाई गई है, जो अठारह परसेंट के आसपास दिखाई देती है। ढाई करोड़ स्टॉक की ट्रेडिंग, इसका एक क्लियर मतलब है कि स्टॉक में कुछ ना कुछ तो ऐसा होने वाला था जिसकी वजह से इतने सारे लोग खींचे आ चुके थे, खींच के आ रहे थे और वो चीज शायद नहीं हुई, इसकी वजह से डिलीवरी भी उठाई नहीं गई। अब वो क्या चीज है उसके बारे में डेफिनेटली बातें करेंगे। पहले कंपनी को समझ लेते हैं।
देखिएगा टिकर टेप पे हूँ, फिलहाल इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे स्टॉक है, मतलब स्टॉक सस्ता है, खरीद सकते हैं। दूसरा, रिटर्न अच्छा है एफडी से, यानी आप एफडी करने से बेटर है आप स्टॉक में इन्वेस्ट करें। डिविडेंड इतना अच्छा नहीं देता, एंट्री पॉइंट फिलहाल अच्छा नहीं है और कोई फ्लैग नहीं है फिलहाल। फार्मास्यूटिकल कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, 9000 करोड़ की कंपनी है और 2.36 के रिस्क पे यानी मॉडरेट रिस्क पे ये काम कर रही है। पी 16 का है, यानी कहीं ना कहीं ये इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे दिखाई देता है। सेक्टर पी 40 के आसपास है। अब अगर हम लोग फोरकास्ट की बात करें दोस्तों तो लगभग सात एनालिस्ट हैं वो आपको खरीदारी के लिए बोल रहे हैं, इंक्लूडिंग मी। मेरा खास खरीदारी का रीजन फाइनेंशियल है। अगर हम लोग देखेंगे तो पांच साल से कंपनी ने 19% से ग्रो की हुई है, जबकि एवरेज इंडस्ट्री लगभग सात परसेंट से ग्रो कर रही है। वही नेट इनकम 35% का है और एवरेज इंडस्ट्री का इनकम सिर्फ आठ परसेंट का आता है। मार्केट शेयर 0.75 से बढ़कर लगभग 1.30% हो चुका है। और अगर फाइनेंशियल देखोगे तो 2018 से बात करें तो आप देखिएगा 1700, 2300, 2600 और 3200, 3200। पिछले चार पांच साल से कंटिन्यूअसली इनका इनकम बढ़ रहा है, रेवेन्यू बढ़ रहा है, बिजनेस बढ़ रहा है, साथ साथ में इनका नेट इनकम भी बढ़ रहा है और ईपीएस भी बढ़ रहा है, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी कंपनी के ग्रोथ के लिए। अब एक ऐसी कंपनी है मेरे पास जो पिछले पांच साल से काफी अच्छा रेगुलर परफॉर्म कर रही है, तो मैं क्यों ना इसमें इन्वेस्ट करूं। और इनके बैलेंस शीट की यानी कैश बैलेंस की भी बात करें तो भी इनके पास 170% का कैश अवेलेबल है, जो कि लगभग 300 करोड़ के आसपास निकल करके आता है। और अगर मैं इसके होल्डिंग की तरफ एक नजर डालूं तो आप देखिएगा प्रमोटर होल्डिंग भी लगभग 40% के ऊपर है, उसमें से 3% फिलहाल ये प्लेस्ड है। एमएफ की 3% होल्डिंग है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इसमें लगभग 19% इन्वेस्टेड है, वही रिटेलर के पास इसका 40% स्टेक है। आपको सिर्फ डीआईआई जो है वो कम दिखाई देंगे, इसका रीजन तो क्लियर अभी मुझे भी नहीं है, बट मैं इंटरेस्टेड होता हूं जब प्रमोटर का होल्डिंग अच्छा हो और उसमें एफआईआई तो रिटेलर्स काफी अच्छे इन्वेस्टेड हो। म्यूचुअल फंड में आप देख सकते हो इसमें लगातार जो है वो इन्वेस्टमेंट बढ़ाते जा रहे हैं, वो भी एक अच्छी बात है। अब मैं अगर इसको पीयर के साथ में कंपेयर करूं इसके ही इंडस्ट्री के, तो कुछ चीजें देखिएगा, Granules India का परफॉर्मेंस सबसे अच्छा दिखाई देता है, वो एक अच्छी बात है। अगर मैं इसको आज, जैसे मैंने कहा कि इंट्राडे पे काफी बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला पिछले दो दिन से, आप देखिएगा आज कैंडल देखिए और ये दोनों कैंडल देखिएगा, लगभग दोनों लगभग सेम ही है। और यही दो कैंडल का अगर आप एवरेज करोगे या फिर एक बेंचमार्क करोगे तो आपको सीधा लास्ट कैंडल दिखाई देगा, वो रहेगा लगभग सितंबर 16।
यानी सितंबर के आसपास का कैंडल है, सितंबर 2020 का कैंडल है ये। तो उसके बाद में अब सीधा जाकर ये जुलाई में हमें इतना बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला है। रीजन डेफिनेटली आने वाला समय में इसका अर्निंग और डिविडेंड दोनों आने वाला है। यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि अच्छा खासा आपको एक दिन में दिखाई देगा चीजें, ये ऑलरेडी अपना एक स्टेबल ब्रेकआउट था वो उसने कर दिया है, बट यहाँ पर एक मेन ब्रेकआउट हमें दिखाई देता है जो होना चाहिए लगभग 380 के ऊपर। यहाँ पर एक खरीदारी में रिस्क है क्योंकि स्टॉक जो है वो ऑलरेडी ओवरब्रॉट जोन में ट्रेड हो रहा है, इसलिए अगर हम देखें तो यहाँ पर भी हमें जो है वो एंट्री पॉइंट सही नहीं बताया हुआ क्योंकि ये ओवरब्रॉट हो चुका है। ओवरब्रॉट जोन स्टॉक जो है वो करेक्ट होके नीचे आ जाता है और ये करेक्शन होता ही होता है। तो ये स्टॉक डेफिनेटली यहाँ से करेक्ट होगा। यहाँ से ब्रेकआउट के लिए आज लोगों ने खरीदा था, बट जितना बड़ा ब्रेकआउट लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को नहीं मिला। स्टॉक यही रेसिस्टेंस पे रुक गया और काफी अच्छा नीचे भी आ चुका था। अगर ये स्टॉक आपको 350 के रेंज में मिल जाता है 350 के आसपास, तो डेफिनेटली स्टॉक को खरीदिएगा फॉर द टारगेट ऑफ 440 या 450 के आसपास। स्टॉक काफी लंबा जाने वाला है, बट काफी लंबे समय से ये अपना रेसिस्टेंस क्रॉस नहीं कर पाया है। स्टॉक में आप स्टॉप लॉस लगा लोगे 316 315 के आसपास का, खरीदना है 350 पे फॉर द टारगेट ऑफ 450। स्टॉक का नाम है दोस्तों Granules India. और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।